Hello friends, myself Deepak और हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वैक्सीनेशन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ठीक है, तो उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि India में जो है थ्री वैक्सीन्स को इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन के लिए जो है अप्रूव कर दिया गया है। तो जैसा कि आप लोग को पता है कि थ्री वैक्सीन कौन कौन सी है, तो मैं आपको थोड़ा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देता हूं। तो देखिए, जो पहली वैक्सीन है वो Covishield है, जिसे ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ India ने जो है उसको मैन्युफैक्चर किया है। ठीक है, और जो सेकंड वैक्सीन है वो है आपका Covaxin, जिसे कि भारत बायोटेक ने जो है वो मैन्युफैक्चर किया है। और जो हमारी थर्ड वैक्सीन है जो कि Sputnik V है, उसे रसिया के गैमेलिया इंस्टीट्यूट ने जो है वो मैन्युफैक्चर किया है। तो India में देखिए ये तीनों जो वैक्सीन है वो अवेलेबल है, चाहे वो Covishield हो, चाहे Covaxin हो, चाहे वो Sputnik V है। तो Sputnik V जो है उसका जो कंसाइनमेंट है वो रिसेंटली यस्टरडे ही जो है हैदराबाद में वो रिसीव किया गया है। तो मे भी जो Sputnik V vaccine है वो आपको मिड मई में देखने को मिलेगी। ठीक है, तो देखिए अब बात करें कि आपको कौन सी वैक्सीन जो लगवानी चाहिए, तो देखिए यहाँ पे चाहे वो Covishield हो, चाहे वो आपकी Covaxin हो, चाहे वो स्पुतनिक 5 हो, ठीक है, तो ये तीनों जो वैक्सीन है वो उसकी एफिकेसी बहुत ही अच्छी है। अगर हम एफिकेसी की बात करते हैं तो देखिए जो Covishield है उसकी जो एफिकेसी वो 70% बताई जा रही है, वहीं Covaxin की 80% बताई जा रही है, और जो Sputnik V है उसकी एफिकेसी वो 91% बताई जा रही है। लेकिन क्योंकि देखिए India की पॉपुलेशन बहुत ही ज़्यादा है, ऑलमोस्ट 135 करोड़, तो आपको इन तीनों वैक्सीन में जो भी वैक्सीन जो है आपको अवेलेबल है तो आप उनमें से कोई वैक्सीन को जो है उसे लगवा सकते हैं। ये एक टाइप का मिथ है कि आपको जो Covaxin लगवानी चाहिए या Covishield लगवाएं या स्पुतनिक 5 लगवाएं, क्योंकि India में पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है और इस पॉपुलेशन की वजह से जो है वैक्सीन की अवेलेबिलिटी भी देखिए बहुत ही कम है। जैसा आप लोगों ने देखा होगा कोविन ऐप पे जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो उसमें आपको जो है वैक्सीन है वो उसकी अवेलेबिलिटी आपको मिल ही नहीं रही है। चाहे मैं, मैंने भी जो ऑलरेडी है 28 को ही रजिस्ट्रेशन कर दिया था कोविन ऐप पे, लेकिन मुझे तक अभी भी हैदराबाद में कोई भी जो वैक्सीन की अवेलेबिलिटी है वो नहीं मिली, जिसकी वजह से मैंने भी अभी वैक्सीन नहीं लगवा पाए हैं। इसके अलावा कुछ ऐसी स्टेट हैं, चाहे वो आपका दिल्ली हो जाए हो या गुजरात हो, तो वहाँ पे जो है वैक्सीनेशन हो रहा है 18 टू 44 ईयर्स वालों का। तो ये देखिए वैक्सीन की कितनी क्राइसिस है, क्योंकि हमारी जो पॉपुलेशन वो बहुत ज़्यादा है और जो डोजेज है मैन्युफैक्चर का वो इतना ज़्यादा नहीं हो पा रहा है कि वो ईजिली सबको अवेलेबल हो। इसलिए आपको जो भी वैक्सीन मिल रही है, चाहे वो Covishield हो, चाहे वो Covaxin हो, चाहे वो Sputnik V, स्पुतनिक 5 हो, तो कोई भी सी भी आपको वैक्सीन अगर अवेलेबल है तो आप उसे आंख बंद करके लगवा सकते हैं, क्योंकि तीनों वैक्सीन जो है वो काम कर रही हैं, उसकी एफिकेसी भी अच्छी है। तो जो भी आपको वैक्सीन मिले आप उस वैक्सीन को लगवा लीजिए। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, जो कि बहुत से लोग जो है इंटरनेट पे पूछ रहे हैं। तो मैंने सोचा चलो मैं एक वीडियो बनाता हूँ जिसमें मैं उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, उसका एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले बहुत लोग ऐसा पूछ रहे हैं कि अगर आपको जो है कोविड की वैक्सीन कब लगवानी है, ठीक है। तो देखिए, अगर आप पूरी तरह से हेल्दी हैं, आपको कोई भी सिम्टम्स नहीं है, ना कफ ना फीवर, आपको लग रहा है कि मैं पूरी तरह से हेल्दी हूँ, तब आप जो है जितना जल्दी हो सके आप अपना फ़र्स्ट डोज ले लीजिए। देखिए, ये तीनों जो वैक्सीन है, चाहे वो Covishield हो, चाहे Covaxin हो, चाहे Sputnik V हो, तीनों का जो डोसेज वो टू है, यानी सब में आपको दो डोज जो है वो लेने हैं। आपको कंपलसरी दो डोज लेने हैं, ये नहीं कि आपने एक डोज लगवा लिया है दूसरा डोज आपने नहीं लगवाया है, ठीक है। तो आपको दोनों डोज लेने हैं। हालांकि जो एक डोज लेंगे उसके बाद आपको बॉडी इम्यूनिटी बन जाएगी, फिफ्टीन डेज़ लगेगा, मिनिमम फिफ्टीन डेज़ लगता है इम्यूनिटी बनने में। लेकिन अगर आप दोनों डोज लेंगे लेंगे तो आपको जो है प्रोटेक्शन है पूरा फुल प्रोटेक्शन मिलेगा, ठीक है। इसीलिए अगर आप हेल्दी हैं, आपको कोई भी सिम्टम्स नहीं है कोविड से रिलेटेड, या आप पूरी पूरी तरह से हेल्दी हैं और आपको लगता है कि मैं मेरे अंदर कोई भी कोविड रिलेटेड सिम्टम नहीं है, तो आप अपने नियरेस्ट हेल्थ सेंटर में जाके जो है अगर वैक्सीन अवेलेबल है, कोई सी वैक्सीन अवेलेबल है, चाहे कोविड Covishield हो, चाहे Covaxin हो, चाहे आपका Sputnik V हो, आप इनमें से कोई वैक्सीन जो है वो लगवा उसका फर्स्ट डोज ले सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, फर्स्ट डोज आपने ले लिया, उसके बाद जो है रिसर्च में ये पाया गया है, नॉर्मली क्या था कि आपको फोर टू सिक्स वीक्स के अंदर जो है आपको सेकेंड डोज लेना होता है, ठीक है। लेकिन अभी जो रिसर्च हुई है उसके अकॉर्डिंग जो है अगर आप वैक्सीन का डोज सिक्स टू एट वीक्स के बाद लेंगे तो आपके अंदर जो एफिकेसी है वैक्सीन की वो इम्प्रूव हो जाएगी, ठीक है, यानी कि उसकी जो एफिकेसी है वो और बढ़ जाएगी। इसीलिए अगर आप सेकेंड डोज जब लेने जा रहे हैं तो उसे आप हमेशा सिक्स टू एट वीक्स के बाद ही लें, ताकि इससे क्या होगा कि आपकी जो एफिकेसी है वैक्सीन की वो बढ़ जाएगी और आपका जो प्रोटेक्शन है वो भी बहुत ही अच्छा इंप्रूव हो जाएगा। इसीलिए जो सेकंड डोज आप लें वो सिक्स टू एट वीक्स के लिए के बाद सिक्स टू एट वीक्स के बीच में ले लें, ठीक है। तो ये हमारा हो गया कि उन पेशेंट्स, ये उन लोगों के लिए जो जो बहुत ही हेल्दी हैं, जो हेल्दी है, जिन्हें कोई भी सिम्टम्स नहीं है, ठीक है। अब बात उन लोगों के लिए आती है कि सपोज़ कोई कोविड पॉजिटिव है, ठीक है। तो देखिए, अगर आप कोविड पॉजिटिव हैं तब आप वैक्सीन इमीडिएटली नहीं ले, ले नहीं ले सकते हैं। क्यों क्यों? क्योंकि देखिए ऑलरेडी आप जो है कोविड से जो है पॉजिटिव हो चुके हैं, तो आप क्या करिए, अपने आप को पहले निगेटिव लाइए, यानी कोविड निगेटिव करिए, ठीक है। सपोज अगर आपको टेन डेज़ भी लग रहा है कोविड निगेटिव आने में, तो आप क्या करिए, अपने आप को पहले कोविड निगेटिव करिए with the help of medicine और जो भी आपका जो भी होम रेमेडी है उसके अकॉर्डिंग जो भी आपका है, तो सबसे पहले आप अपने आप को कोविड निगेटिव करिए और उसके बाद जो है आप मिनिमम वन मंथ का जो है गैप पीरियड लीजिए, ठीक है। सपोज आप जो है आज कोविड पॉजिटिव आप मतलब हुए तो आपको अगर रिकवर होने में टेन डेज़ लग रहा है तो आप टेन डेज़ तक वेट करिए, फिर अपना आप जो है R T P C R कराइए। अगर आप उसमें कोविड निगेटिव हुए तो आप उस दिन से वन मंथ तक आप कोई भी वैक्सीन मत लगवाइए, ठीक है, क्योंकि जब जब भी आप जो है कोरोना से अगर आप इन्फेक्टेड हो रहे हैं और आप रिकवर कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, आपकी बॉडी के अंदर जो है उस पर्टिकुलर वायरस के अगेंस्ट जो है इम्यूनिटी आपकी बॉडी में आ गई है, ठीक है। और ये वैक्सीन क्या है, ये एक टाइप का बूस्टर डोज होते हैं, ठीक है। तो अगर आप इमीडिएटली जो है, अगर आप वन मंथ का गैप ले रहे हैं तब आपके अंदर जो इम्यूनिटी है वो ऑलरेडी जो है वो प्रेजेंट है, तो आप वन मंथ के बाद रिकवर होने के बाद, कोविड निगेटिव होने के बाद वन मंथ तक आप वेट करिए, उसके बाद जो है आप जो है वैक्सीन का फ़र्स्ट डोज जो है वो लगवा सकते हैं। उसके बाद फिर आप जो है सिक्स टू एट वीक्स का वेट करके अपना जो है सेकेंड डोज वो ले सकते हैं, ठीक है। तो ये उन पेशेंट के लिए जो ऑलरेडी जो कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं। अब नेक्स्ट हमारा आता है उन पेशेंट के लिए, सपोज उन्होंने अपना वैक्सीन डोज लगवा लिया है, सपोज किसी हेल्दी पर्सन ने अपना जो है फर्स्ट डोज वो ले लिया है, उसके बाद जो है वो कोविड पॉजिटिव हो रहे हैं, ऐसा भी केस हो रहे हैं, तो उस केस में भी सेम आपको करना है, आपको मिनिमम टाइम लेना है कि आप कब जो है पूरी तरह से रिकवर हो रहे हैं। तो सपोज आप टेन डेज़ में रिकवर हो गए, फिर आपको वन मंथ का वेट करना है, वन मंथ का वेट करने के बाद आप फिर से जो है आप अपना सेकेंड डोज ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट केसेस हैं। इसके अलावा एक और केस है जिसमें अगर सपोज आपने दोनों डोज ले लिए, ठीक है, आपने को लाइक कोई भी पर्टिकुलर वैक्सीन का, चाहे वो Covaxin हो चाहे Covishield या Sputnik V, आपने किसी का भी इनमें से दोनों डोज ले लिए हैं, उसके बाद भी अगर आप कोविड पॉजिटिव हो रहे हैं, ठीक, ये बहुत से केसेस में हो रहा है कि अगर आपने वैक्सीन के दोनों डोज ले लिए हैं तब भी आप जो हैं कोविड पॉजिटिव हुए जा रहे हैं, ठीक है। तो इसका रीज़न ये है कि देखिए वैक्सीन का काम क्या है, वो आपको उस पर्टिकुलर लाइक फॉरेन पार्टिकल्स के, या हम बोल सकते हैं कोरोना वायरस के अगेंस्ट जो इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब देखिए अगर आप तब भी पॉजिटिव हुए जा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि वैक्सीन का मतलब ये है कि वो आपको जो है उस पार्टिकुलर फॉरेन पार्टिकल्स या वायरस के अगेंस्ट जो इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। जब आपको ऑलरेडी वायरस दिया जा चुका है in the form of vaccine, तो आपके अंदर जो इम्यून सिस्टम है आपका वो ऑलरेडी रिकॉग्नाइज कर लेता है आपकी बॉडी में कि ये जो पार्टिकल इसके अगेंस्ट जो है हमने ऑलरेडी जो है एंटीबॉडीज़ बना रखे हैं, ठीक है। अब आपको नेचुरली अगर कहीं से कोई वायरस आ रहा है, सेम कोरोना वायरस अगर आपको इन्फेक्ट कर रहा है, तो ऑलरेडी हमारे इम्यून सिस्टम को जो है पता है कि इसके अगेंस्ट जो है हमारी बॉडी में ऑलरेडी एंटीबॉडी है, तो वो क्या करेगा, तुरंत अपने काम में लग जाएगा और उसके अगेंस्ट जो है एंटीबॉडी बना के या उसे जो है टोटली किल कर देगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी आपकी इम्यून सिस्टम जो है उसे रिकॉग्नाइज कर लेगा, क्योंकि ऑलरेडी आपने वैक्सीन लिया है। तो वैक्सीन का काम ये है कि वो आपको इम्यून सिस्टम को जो टीच करता है कि आप इस पर्टिकुलर स्ट्रेन के या वायरस के के अगेंस्ट में आप एंटीबॉडी बनाइए, ठीक है। तो वैक्सीन अगर आपने लिया है तो आपको वाई-, कोरोना वायरस होगा, ठीक है, आप इन्फेक्टेड होंगे कोरोना वायरस से, लेकिन आपका जो सिम्टम्स है वो माइल्ड से मॉडरेट रहेगा, आप सीवियरिटी की तरफ नहीं जाएंगे, ठीक है। मतलब आपको माइल्ड सिम्टम हो सकते हैं या मॉडरेट सिम्टम हो सकते हैं, लेकिन आप जो का जो सिम्टम्स है वो सीवियर नहीं होंगे। मीन्स आप अपने घर पे ही ईजिली ठीक हो सकते हैं। जो भी कोविड रिलेटेड मेडिसिन है, जो भी मेडिसिन है जो भी प्रेस्क्राइब की है उसके उसे अगर आप लेंगे तो आप नॉर्मली जो है घर पे ही सही हो सकते हैं, आपको हॉस्पिटलाइज नहीं होना पड़ेगा, ठीक है। तो ये क्या था, इसका ये एक फ़ायदा है वैक्सीन लगवाने का कि वैक्सीन लगवाने के बाद आपको कोई भी सीवियर सिम्टम नहीं आएगा, सिम्टम्स होंगे तो माइल्ड होंगे या मॉडरेट होंगे, ठीक है। अब कुछ लोगों का ये भी मानना है कि बहुत लोग डरे हुए हैं कि वैक्सीन लगवाए कि नहीं लगवाएँ। बहुत लोग ऐसे बहुत लोगों ने देखा है कि अगर उन्होंने आज वैक्सीन लगवा के आया तो अगले दिन उनकी डेथ हो गई या तीन चार दिन में उनकी डेथ हो गई। तो एक चीज़ देसी की ये जानने वाली है कि वैक्सीन लगाने से कभी कोई मरता नहीं है, ठीक है। वैक्सीन इतनी सेफ़ है कि आप जितने लोग भी हैं वो वैक्सीन लगवा सकते हैं। इक्का दुक्का कुछ ऐसे केस आते हैं क्योंकि कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट एफिकेसी के साथ नहीं आती है, ठीक है। अब जो भी लोग मरे हैं तो उसका मे भी कुछ कॉम्बर्टीज़ हो उनको या कुछ मे भी उनके बॉडी जो है उस बॉडी जो है उस वैक्सीन के अगेंस्ट कुछ सही से एक्ट ना कर पाई हो, या ये भी हो सकता है कि वो किसी और रीजन से मरे हों। तो ये हम लोग नहीं कह सकते हैं कि जितने लोगों की जो भी डेथ हुई है वो वैक्सीन की वजह से हुई है, ठीक है। तो वैक्सीन बहुत ही सेफ़ है, तो इसलिए मैं आपसे बोलूँगा कि आप जितने भी लोग आप अवेलेबल हो, मतलब यहाँ पर भी वैक्सीन अवेलेबल हो, आप जितनी जल्दी हो सके वहाँ पे वैक्सीन को लगवा लीजिए, ठीक है। आप देखिए सिम्टम्स, कभी कभी साइड इफ़ेक्ट्स वो क्या है, देखिए कभी भी आप कोई भी वैक्सीन लगवाएंगे तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स आते ही आते हैं। वो आप पे डिपेंड करता है कि आपका इम्यून सिस्टम कितना अच्छा है, ठीक है। तो इम्यून सिस्टम के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको, आपने अगर कोई वैक्सीन लगवाई है तो उसका कोई साइड इफ़ेक्ट आपकी बॉडी में विजिबल हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो सपोज आपने जो है वैक्सीन लगवाई, अब कुछ लोग क्या हैं उनके अंदर कोई सिम्टम्स नहीं आते हैं, सपोज उनके अंदर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं आते हैं, ठीक, क्योंकि अगर आपने वैक्सीन लगवाया और बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके अंदर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं आ रहे हैं, उन्हें पता भी नहीं चल रहा है कि हमारे कब वैक्सीन लगी, क्या हुआ, हमें उन्हें कोई पता नहीं चला। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर जो है वैक्सीन लगवाने के बाद कुछ साइड इफेक्ट आते हैं। अब ये साइड इफेक्ट क्या क्या है, ये बहुत ही माइल्ड साइड इफेक्ट है, ठीक है। जैसा कि आपको माइल्ड फीवर हो सक-, हो सकता है, आपको हेडेक हो सकता है, आपको नौसिया हो सकता है, या वही रेयर केस में डायरिया भी हो सकता है। तो ये सब कुछ माइल्ड साइड इफेक्ट्स हैं जो कॉमन है, आते ही आते हैं, क्योंकि जब भी आप कोई भी वैक्सीनेशन करवाने जाइए तो थोड़ा बहुत तो साइड इफेक्ट आता है। क्यों आता है? क्योंकि आप कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स अगर बॉडी में डाल रहे हैं या बॉडी में इंजेक्ट कर रहे हैं तो बॉडी जो है वो उसके साथ फाइट करता है, ठीक है। वहाँ पे एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन होता है, ठीक है। जो बॉडी का इम्यून सिस्टम है उसके अगेंस्ट जो है वो फाइट करना स्टार्ट कर देता है, जिसकी वजह से आपको फीवर आ सकता है, आपको हेडेक हो सकता है, आपको जो है नौसिया हो सकता है, रेयर केस में वॉमिटिंग हो सकता है। तो ये सब चीज़ें जो जनरल हैं, ठीक है। अगर किसी को ऐसा कुछ हो रहा है वैक्सीनेशन के बाद तो वो मेडिसिन ले सकता है, नहीं तो कुछ केस में ऐसा भी होता है कि एक दो दिन में जी जो फीवर है या जो भी आपका हेडेक हो रहा है, जो मसल पेन है, जो भी चीज़ें हैं वो सब जो है ऑटोमेटिक चली जाती है। बहुत लोग तो बिना मेडिसिन लिए भी इसमें ऑटोमेटिक वो बॉडी अडेप्ट कर लेती है, ठीक है। इसका एक मेन साइड इफेक्ट है वो जहाँ पर भी सपोज आपका इंट्रामस्कुलर में आपका जो वैक्सीन लगता है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होता है आपका कि वहाँ पे थोड़ा पेन होने लगता है, या वहाँ पे स्वेलिंग हो सकती है, या वहाँ पे जो है रेडनेस आ सकता है, ठीक है। तो इससे घबराए ना, ये नॉर्मल साइड इफेक्ट है, क्योंकि ऑब्वियसली वहाँ पे आपको वैक्सीनेट किया गया है तो वहाँ पे ये जो साइड इफेक्ट कॉमन है ये आता ही आता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो हैं, अब अगर देखिए ये सब बहुत सी चीज़ें जो मिथ वो फैली हुई है, आप किसी भी इन सब जो फालतू की चीज़ें जो सोशल मीडिया पे फैली हुई कि ये सब जो है, ये सब जो वैक्सीन नहीं लगवाना चाहिए, इससे लोग मर रहे हैं, तो इन सब चीज़ों को आप बिल्कुल भी फॉलो मत करिए, ठीक है, क्योंकि ये सब बेकार की चीज़ें हैं। और एक तो देखिए सबसे प्लस पॉइंट ये कि ये जो वैक्सीन बनी है ये बहुत ही कम टाइम में बनी है। इससे पहले जो वैक्सीन बनी थी इबोला, वो मिनिमम उसने फाइव ईयर लिया था मार्केट में आने के लिए, और ये जो वैक्सीन है इसने वन एंड हाफ ईयर में ही ऑलमोस्ट जो है पूरा वैक्सीन जो है वो मार्केट में आ गई है। तो देखिए हमारे साइंटिस्ट लोग ने कितना जल्दी से काम किया है इसके ऊपर, क्योंकि ये जो वैक्सीन प्रिपेयर हुई है ये रिकॉर्ड टाइम में प्रिपेयर हुई है। सबसे पहले जो वैक्सीन है जो कि वन एंड हाफ ईयर में प्रिपेयर की गई है, ठीक है। तो इसलिए मैं आप सबसे बोल रहा हूँ कि अगर आपके वहाँ कोई भी वैक्सीन अवेलेबल है तो वैक्सीन आप लगवाइए और अपने आप को पूरी तरह से सेव करिए, ठीक है। अगर आपको इससे भी रिलेटेड कोई सी भी अगर कम लाइक आपको डाउट है या आपको कोई भी और इन्फॉर्मेशन चाहिए इनसे रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो मैं होप करूंगा कि आप जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो इसे अच्छे से शेयर करिए ताकि और लोगों को भी इसके बारे में अच्छे से पता चले और वो डरे नहीं वैक्सीन लगवाने के लिए, ठीक है। तो वैक्सीन जो है आप वो लगवाइए, वैक्सीन से डरिए मत। जितना हो सके आप इस वीडियो को जितना फैलाइए ताकि और लोग के अंदर जितना भी जो र्यूमर्स फैले हुए हैं सोशल मीडिया पे, जो मिथ्स हैं कि वैक्सीन लगवाने से ये हो जाता है वो हो जाता है, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। वैक्सीन सबसे सेफ़ है, इससे ऑलरेडी क्लिनिकल ट्रायल्स हुए हैं, उसके बाद ही जो है उसे डी सी जी आई ने अप्रूव किया है, ठीक है। इसीलिए आप जो है जितना हो सके उतनी जल्दी वैक्सीन अगर आपके वहाँ अवेलेबल है तो उस वैक्सीन को लगवा लीजिए। तो चलिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye.